I P L दो हज़ार चौबीस ये गेंदबाजों के लिए नहीं है। जी हाँ दोस्तों, गेंदबाजों के लिए बिल्कुल भी नहीं है, सिर्फ बल, बल्लेबाजों के लिए रहा है, क्योंकि आज एक और बड़ा इतिहास आईपीएल में रचा गया। जैसे कि आप सबको पता ही होगा कि आईपीएल के इतिहास का सबसे बड़ा स्कोर आज के दिन आरसीबी के खिलाफ एसआरएच ने बना लिया है। दो सौ सतासी का वो स्कोर बना है दोस्तों, जो कि शायद ही अब कभी टूटने के कगार पर आ सकता है। जैसे कि मैं आपको आज के इस वीडियो में नौ ऐसे रिकॉर्ड बताने वाला हूँ जो कि आज के मैच में हुए हैं, जो कि एक से एक हैरान करने वाले रिकॉर्ड है। दोस्तों इससे पहले मैं थोड़ा स्कोर कार्ड पर आपको नज़र डलवा डलवा देता हूँ। सबसे पहले अगर बात करें तो Travis हेड ने आज इकतालीस गेंदों में एक सौ दो रनों की धुआंधार पारी पारी खेली, जिसमें नौ चौके और आठ छक्के शामिल थे। दो सौ अड़तालीस से भी ज़्यादा का स्ट्राइक रेट था। उसके बाद हेनरिक क्लासेन, इन्होंने इकतीस गेंदों में सड़सठ रनों की धुआंधार पारी खेली, इनका भी स्ट्राइक रेट दो सौ सोलह से भी ज़्यादा का था। बाकी ज़्यादा कुछ बताऊंगा नहीं क्योंकि अ, अ, इन दोनों का ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अ, बात करें तो अ, अब्दुल समद की बात करूँ तो उन्होंने तो सिर्फ दस गेंदों में सैंतीस रन बनाए, जहाँ पर उनका स्ट्राइक रेट है तीन सौ सत्तर का। तो मतलब अब गेंदबाजों के लिए कुछ भी नहीं रहा है, ऐसा मैं इसीलिए बोल रहा हूँ कि अ, कि अगर ऐसी धुलाई हुई तो जल्द ही गेंदबाज खत्म हो जाएंगे और सिर्फ बल्लेबाज ही बचने वाले हैं। अब बात करूं तो यहाँ पर कुछ रिकॉर्ड्स मैं आपको दिखाना चाहूँगा। सबसे पहले most sixes in an I P L innings, एक इनिंग्स में आईपीएल में सबसे ज़्यादा छक्के लगने का रिकॉर्ड आज बन गया। जी हाँ दोस्तों, आप सबको याद होगा कि लास्ट मैच में ये थोड़े मतलब जब दो सौ सतहत्तर का बना था, टूटते टूटते रह गया था, लेकिन आज ये टूट ही गया। आज के इस मैच में बाईस छक्के लगे दोस्तों, और इससे पहले R C B versus P W I मतलब Pune सुपर जायंट्स के मैच में इक्कीस छक्के लगे थे दो हज़ार तेरह में, जब क्रिस गेल ने एक सौ पचहत्तर रनों की पारी खेली थी। दोस्तों आरसीबी ने वर्सेस जीएल गुजरात लायन के विरुद्ध खिलाफ दो हज़ार सोलह में बीस छक्के लगे थे। डीसीजीएल दिल्ली दो हज़ार सत्रह बीस छक्के, एमआई एसआरएच हैदराबाद दो हज़ार चौबीस बीस छक्के। तो आज सबसे ज़्यादा एक इनिंग में छक्के लगने का रिकॉर्ड भी टूट ही गया आखिरकार। अब बात करते हैं अगले रिकॉर्ड की, तो highest total in T twenty cricket. अब मैं आपको आईपीएल की नहीं बात कर रहा हूँ जी हाँ दोस्तों, क्योंकि आईपीएल का रिकॉर्ड तो टूट ही गया है। टी ट्वेंटी क्रिकेट में वर्ल्ड वर्ल्ड क्रिकेट में सबसे बड़ा स्कोर है टी ट्वेंटी का तीन सौ चौदह रन नेपाल वर्सेस मंगोलिया बनाया गया था दो हज़ार तेईस में, और ये आज का जो है Sunrisers Hyderabad ने बनाया दो सौ सत्तासी रन। जी हाँ दोस्तों, ये नंबर दो पर आ चुका है पूरे वर्ल्ड क्रिकेट में सबसे बड़ा टी ट्वेंटी का स्कोर। उससे आगे मैं आपको और भी तीन नाम है, लेकिन वो मैं नहीं बताता बैठूंगा। यहाँ पर अगला रिकॉर्ड सीधे आपको दिखा देता हूँ, highest total in I P L.
I P L में मैंने जैसे कि आपको बताया दो सौ सतासी आज का ये सबसे बड़ा स्कोर है और इससे पहले दो हज़ार चौबीस में ही कुछ ही दिनों पहले मुंबई के खिलाफ Sunrisers Hyderabad ने ही दो सौ सतहत्तर रन बनाए थे, जो कि वो रिकॉर्ड टूट आज टूटा है। और के के आर ने डी सी के खिलाफ दो सौ बहत्तर रन बनाए थे, ये भी दो हज़ार चौबीस में कुछ ही दिनों पहले हुआ है। मतलब इसी I P L में तीन हाईएस्ट स्कोर बन चुके हैं दोस्तों, अगर टोटल की बात की जाए तो। बाकी के मैं ज़्यादा बात नहीं करूँगा। Most expensive figure in I P L, जी हाँ दोस्तों, ये रिकॉर्ड थोड़ा शर्मनाक रिकॉर्ड टूटने से बच गया क्योंकि बंसिल थम्पी ने सत्तर रन दिए थे आरसीबी बेंगलोर में यहाँ पर वर्सेस आरसीबी दो हज़ार अठारह में सत्तर रन दिए थे और यश दयाल एक ही रन पीछे रह गए, उनहत्तर रन दिए उन्होंने आज दो उन्होंने माफ कीजिएगा दो हज़ार तेईस में उनहत्तर रन दिए थे और आज रॉस टॉपली ने दिए हैं अड़सठ रन। तो ये रिकॉर्ड तो बच गया है दोस्तों, ये रिकॉर्ड भी जल्द टूट सकता है दो हज़ार चौबीस में ही अगर ऐसी ही बल्लेबाजी चलती रही तो। अब बात करते हैं fastest two hundred by a team in I P L, ये भी रिकॉर्ड बच गया है दोस्तों। यहाँ पर आरसीबी ने पंजाब के खिलाफ पंद्रह ओवर में चौदह पॉइंट एक ओवर में ही बना लिया था दो सौ रन दो हज़ार सोलह में। दो चौदह पॉइंट चार ओवर में एस आर एच ने मुंबई के खिलाफ दो सौ सतहत्तर जो रन बनाए थे दो हज़ार चौबीस में, उसमें यहाँ पर बनाए थे नंबर दो का चौदह पॉइंट छः, मतलब पंद्रह ओवर में बेंगलुरु के खिलाफ यहाँ पर S R H R C B दो हज़ार चौबीस में हुआ है और पंद्रह पॉइंट दो ओवर में के के आर डी सी वाइजैग दो हज़ार चौबीस में हुआ है। मतलब ये रिकॉर्ड भी आज बच गया, लेकिन जल्दी ये भी टूट सकता है। Fastest hundred as in I P L by balls faced, जी हाँ दोस्तों, क्रिस गेल ने तीस गेंदों में शतक बनाने का रिकॉर्ड किया है जो दो हज़ार तेरह में हुआ था, वो शायद टूटना मुश्किल ही है। यूसुफ पठान ने सैंतीस गेंदों में बनाया था मुंबई के खिलाफ दो हज़ार दस में। डेविड मिलर अड़तीस गेंदों में बनाया था आरसीबी के खिलाफ दो हज़ार तेरह में, उनतालीस गेंदों में ये नंबर चार पर आ चुके हैं Travis हेड, जिन्होंने उनतालीस गेंदों में आरसीबी के खिलाफ शतक का रिकॉर्ड ना, अपने नाम किया है। और गिलक्रिस्ट लास्ट नंबर पर आते हैं, बयालीस गेंदों में उन्होंने मुंबई के खिलाफ बनाया था दो हज़ार आठ में। अब यहाँ पर एक और अगर थोड़ा अलग देखा जाए तो hundred plus partnership in just forty three ball, जी हाँ दोस्तों, सिर्फ तिरचालीस गेंदों में सौ से ज़्यादा रन की पार्टनरशिप करने का रिकॉर्ड हुआ है यहाँ पर। ये एक रिकॉर्ड ऑलरेडी पहले भी हो चुका था, वार्नर और हेनरिक्स की जोड़ी ने किया था और आज यहाँ पर ये भी रिकॉर्ड की बराबरी हो चुके हैं। Scoring fifty plus in power play, एक खिलाड़ी के तरफ से पावर प्ले के अंदर फिफ्टी बनाने के रिकॉर्ड की बात करें तो डेविड वार्नर ने अब तक ये छह बार कारनामा कर दिया है और Travis हेड अब नंबर दो पर है, दो बार ऐसा कारनामा कर चुके हैं। Highest power play score for S R H in I P L, जी हाँ दोस्तों, दो हज़ार चौबीस मुंबई के खिलाफ इक्यासी रन बनाए थे उन्होंने पावर प्ले में। उसके बाद दो हज़ार सत्रह में उनासी रन बनाए थे उन्होंने हैदराबाद में दो के के आर के खिलाफ अठहत्तर रन वर्सेस सी एस के हैदराबाद दो हज़ार चौबीस में बनाए हैं और सतहत्तर दो बार बनाए हैं, एक बार पी के हैदराबाद दो हज़ार उन्नीस, एक बार डी सी दुबई दो हज़ार बीस में।
और अब ये नंबर छः अगर पाँच पाँच भी कह सकते हैं, छिहत्तर रन वर्सेस आरसीबी दो हज़ार चौबीस में। तो इस तरह से ये ज़बरदस्त रिकॉर्ड आज के मैच में बने दोस्तों। वैसे देखा जाए तो बैंगलोर भी अच्छी टक्कर देने की पूरी कोशिश कर रही है और अभी भी सत्तर रन पर नौ एक भी विकेट नहीं है उनकी। तो यहाँ पर ये अच्छा मैच देखने को मिल सकता है। और सिर्फ पाँच ओवर हुए हैं और सत्तर रन बनाए हैं। और जहाँ तेरह गेंदों में बत्तीस पर डुप्लेसिस खेल रहे हैं तो सत्रह गेंदों में अड़तीस पर विराट कोहली खेल रहे हैं। तो आपको क्या लगता है, क्या आरसीबी इस मैच को निकाल पाएगी या फिर एसआरएच उन्हें पूरी तरह से हराएगी? इस क्वेश्चन का जवाब ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।